घर में बहुत अधिक चूहे हो गए हैं, हम इन्हें मारना भी नहीं चाहते और ये भी चाहते हैं कि ये घर से बाहर चले जाएं। ये क्या करते हैं, हमारे जितने भी महंगे से महंगे सामान होते हैं उनको बिल्कुल ख़राब कर देते हैं। खाने पीने की चीज़ में भी आ जाते हैं, किचन में रहते हैं और सारी चीज़ को ये ख़राब करते हैं। तो इनको भगाने के लिए आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ एक ऐसा घरेलू नुस्खा जिसका इस्तेमाल करने के बाद ये आपके घर में दिखेंगे भी नहीं। नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने इस चैनल में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं क्या है वो घरेलू नुस्खा और इसको हम बनाएंगे कैसे। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले एक बर्तन में हम ले लेंगे दो या तीन चम्मच के करीब बेसन। आप इस बेसन की जगह आटा भी ले सकते हैं, चाहे वो गेहूं का हो या फिर चावल का हो। अब इसी बेसन में आपको डालना है आधा चम्मच के करीब मीठा सोडा, खाने वाला जो सोडा होता है वो डालना है। आप यहाँ पर बेकिंग पाउडर जो आता है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आधा चम्मच के करीब हम इसमें डाल देंगे मीठा सोडा। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे आधी छोटी चम्मच के करीब देसी घी, इसकी खुशबू से चूहे आएंगे। साथ ही हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच के करीब मिर्च पाउडर, जो तीखी वाली होती है उसका हमें इस्तेमाल करना है। और घरों में इस तरह से कोई भी मेडिसिन होता है जो कि एक्सपायर हो जाता है तो हमें क्या करना है, एक कोई सा भी मेडिसिन लेना है जो भी आपके पास हो, इस तरह से लेकर हम इसका पाउडर बनाएंगे। तो आप किसी पेपर पे इस तरह से रख कर इसे आप हल्का हल्का सा कूट कर आप इसका पाउडर बना लें। अब इसमें आपको ये जो पाउडर आपने बनाया है मेडिसिन का, ये पाउडर आपको इसी के अंदर डाल देना है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों आप ये वीडियो किस जगह से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में मुझे फटाफट से बता दें ताकि मुझे पता चले मेरी वीडियो कहाँ तक पहुँची। ये जो मिश्रण मिक्स करने के बाद इसका हम दो तरीके से यूज़ करेंगे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो हम क्या करेंगे, थोड़ा सा अलग किसी बाउल में किसी बर्तन में निकाल कर हम इसे रख देंगे। अब जो बचा है हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आप जैसे रोटी के लिए आटा गूंथते हैं वैसे ही आपको इसका आटा गूंथना है। लाल मिर्च है तो थोड़ा सा ध्यान से, क्योंकि हाथ में कहीं लगे ना, तो आप चाहे तो हाथ में पॉली या फिर ग्लव्स का यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपको लगे कि आटा थोड़ा सा गीला हो गया है तो आप इसमें बेसन या फिर आटा की क्वांटिटी को बढ़ाकर एकदम टाइट आटा गूंथ कर रेडी कर लें। उसके बाद इसी आटे से आपको छोटे-छोटे लोई लेकर इस तरह से बॉल रेडी करने हैं। तो आप देख सकते हैं हमने इस तरह से छोटे-छोटे इसके बॉल रेडी कर लिए हैं। जितना आपको चाहिए, जितना जगह रखना है उस हिसाब से आप इसको बना लें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बॉल रेडी हो गया है। अब इसका हमें इस्तेमाल करना है, कैसे करना है। अब आपको जहाँ लगता है कि यहाँ पर चूहा बहुत ज़्यादा आता है वहाँ पर आप इस बॉल को इस तरह से रख दें।
आप ये काम रात में करें क्योंकि जब सब सो जाते हैं तब चूहा अपना काम स्टार्ट करते हैं, तो आप इसे शाम को ही करें। इस तरह से इस बॉल को सब जगह रख दें जहाँ पर भी आपको लगता है। ये तो हो गया पहला तरीका। अब दूसरा तरीका क्या है, आपको क्या करना है, ये जो मटेरियल आपने निकाल कर अलग किया था इसमें आपको थोड़ा सा पानी डालकर आपको इसका पेस्ट बनाना है। बहुत ज़्यादा पतला पेस्ट नहीं बनाना है, ऐसा हो कि किसी भी चीज़ पे ये अच्छे से अप्लाई हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इस तरह से पेस्ट रेडी कर लेंगे। अब हमें क्या करना है, देखिए जैसे हमारे घरों में इस तरह से वायर वाली जो भी चीज़ें होती हैं, चाहे वो प्रेस हो चाहे वो ड्रायर हो, कुछ भी हो, ये वायर को चूहे बहुत जल्दी काटते हैं। अब इससे हम कैसे बचें, उसके लिए हमें क्या करना है, जैसे हमने यहाँ पर आपको एग्जाम्पल दिया है प्रेस की वायर के साथ, आपको क्या करना है, कोई भी फॉयल पेपर ले लेना है। अब इसी फॉयल पेपर से आपका जो ये वायर है इसको पूरा अच्छे से कवर करना है। कैसे करना है, इस फॉयल पेपर का छोटे-छोटे टुकड़े में हम कर लेंगे इस तरह से, और उसके बाद इस वायर को हम जो है अच्छे से कवर कर देंगे। ऐसा ना हो अगर हम डायरेक्ट ही इसी वायर पे अगर हम ये पेस्ट अप्लाई कर देंगे तो पता चले कि पेस्ट खाने के चक्कर में ये वायर भी खा जाए चूहा। तो सबसे पहले हमें इस वायर को अच्छे से बचाना है, उसके लिए इस तरह से फॉयल पेपर से हम वायर को अच्छे से रैप कर लेंगे। ये देखिए हमने इस तरह से सारे वायर को फॉयल पेपर से अच्छे से कवर कर दिया है। अब आपको क्या करना है, ये जो पेस्ट आपने बना कर रखा है ना, इसी पेस्ट को आपको इसी फॉयल पेपर के ऊपर अच्छे से लगा लेना है। ये देख रहे हैं, इस तरह से हम लगा लेंगे, जिससे कि हमारा जो वायर है वो बिल्कुल सेफ बचा रहेगा अगर चूहा इसे खाता भी है तो। दोस्तों आप ये वीडियो किस जगह से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में मुझे फटाफट से बता दें ताकि मुझे पता चले मेरी वीडियो कहाँ से देखी जा रही है। बस इसी तरह से जितना दूर तक वायर है, जहाँ तक आपने फॉयल पेपर लगाया है, आपको अच्छे से ये पेस्ट जो है अप्लाई कर देना है और ज़्यादा अप्लाई करना है, थोड़ा सा मोटा। हमने यहाँ पर देखिए इस तरह से हम सब अप्लाई कर लेंगे। दोस्तों बहुत ही कमाल का ये रेमेडी है, एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करेगा और अपना अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करेगा। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो एक रिक्वेस्ट है, लाइक करेगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।